बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहसिन और आप देख रहे हैं Forex Sekho forex trading. मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एडवांस लेवल में फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा पाऊँ, ठीक है। लेकिन यह कि आप उसको प्रैक्टिस करें और फॉरेक्स मार्केट को समझने की कोशिश करें। प्रैक्टिस करने से ही समझ आएगा। अच्छा देखें, यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं कि आप कई दफ़ा ऐसा बताते हैं या आपने खुद ही ये चीज़ देखी होगी कि मार्केट जो है ना वो सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस को जो है वो सामना नहीं करती है, मतलब सिर्फ कैंडल स्टिक के ऊपर या किसी इंडिकेटर के ऊपर काम नहीं करती है। कई दफ़ा आपके इंडिकेटर्स और बता रहे होते हैं लेकिन मार्केट उसके अपोजिट चलती है। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न है fundamental analysis, ठीक है। दो किस्म के एनालिसिस हैं, फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस। तो दोनों ही मिल के अगर आप करते हैं, इनको दोनों को मर्ज करके काम करते हैं तो आप अच्छा प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो मेरी कोशिश है मैं आपको समझा पाऊँ कि वो किस तरह से एनालिसिस किए जाते हैं। आज मैं कुछ बेसिक बताऊंगा, लेकिन हम जब न्यूज़ आएंगी नेक्स्ट आने वाले टाइम में तो मैं आपको लाइव भी उनके इम्पैक्ट दिखाने की कोशिश करूंगा कि जो बात मैंने आपसे कही थी वो उसी तरह से इम्प्लीमेंट होती है मार्केट के अंदर। तो समझने की कोशिश करते हैं हम हम न्यूज़ कहाँ से देखते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि कौन सी करेंसी स्ट्रांग होगी, कौन सी करेंसी वीक होगी और नेक्स्ट आने वाले टाइम में क्या असर पड़ने वाला है उसके ऊपर। तो आइए इसको देख लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें और लाइक कर दें इस वीडियो को देखने से पहले ही, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ख़ास होने वाली है। तो एक वेबसाइट है forex factory dot com, मैं आपको डायरेक्टली उस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको इसके ऊपर डायरेक्टली इसके ऊपर लेके आया हूँ forex factory dot com. और भी वेबसाइट्स हैं लेकिन ये काफ़ी रिकमेंड की जाती है वेबसाइट और मैं भी आपको रिकमेंड करूँ। अच्छी वेबसाइट है, अच्छा डाटा आपको यहाँ पे प्रोवाइड होता है। और भी जो वेबसाइट्स हैं उनके बारे में भी हम आने वाली क्लासेस में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हमें जो चीज़ देखनी होती है वो होता है कैलेंडर। कैलेंडर देखने से पहले सबसे पहले आपको टाइम देखना चाहिए कि आपका टाइम आपके कंप्यूटर से मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे कि अभी देखें यहाँ पे हो रहा है नौ बज के बावन मिनट और नीचे मेरे जो कंप्यूटर का टाइम है वो भी यही सेम आ रहा है। अगर ये टाइम आपका गलत आ रहा है, आप अपने रीजन के हिसाब से, कंट्री के हिसाब से आप इसको एडजस्ट करें। जैसे कि अगर आप किसी भी और रीजन में रह रहे हो, साउथ अफ्रीका में रह रहे हो, तो आप यहाँ से साउथ अफ्रीका करेंगे। अगर आप किसी भी अबू धाबी, मस्कत में रह रहे हैं तो आप यहाँ से सिलेक्ट करें ताकि आपकी जो टाइम फ्रेम है वो उसके हिसाब से मेंशन करें। अदरवाइज़ आप न्यूज़ ये देखते रहेंगे, आपका टाइम यहाँ पे गलत होगा और आपका जो न्यूज़ है वो और टाइम पे चल रहा होगा और आप गलत ट्रेड कर बैठेंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आप अपने रीजन को लाजमी सेलेक्ट करें कि आप किस एरिया में रह रहे हो। तो हमारा प्लस फाइव के अंदर आता है इस्लामाबाद, कराची, ताशकंद।
तो यहाँ हम यहाँ पे ये सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। जी डी एस टी इसको ऑफ रहने दें और ए एम पी एम हम इसको कर लेते हैं, सेव सेटिंग करेंगे तो ये देखें हमारे पास आ चुका है। उसके बाद हमने क्या करना है कि कैलेंडर में जाना है और कैलेंडर के अंदर इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो कैलेंडर ही है, और भी चीज़ें आप देख सकते हो, बट आपको समझने के लिए फ़िलहाल जो चीज़ ज़रूरी है वो कैलेंडर है। अभी आज आपने देखा होगा कि मार्केट जो है वो अमेरिकन सेशन के अंदर बिल्कुल मूव नहीं कर रही, यानी कि न्यू, जैसे मैंने पिछले टाइम में पिछली वीडियो में आपको बताया था कि डिफरेंट टाइम फ्रेम्स हैं जिसके अंदर मार्केट चार टाइम फ्रेम के अंदर काम कर रही होती है। तो जो जैसे न्यूयॉर्क स्टॉक न्यूयॉर्क जो सेशन है वो जब स्टार्ट हुआ अमेरिकन सेशन, तो वहाँ पे आपने मार्केट की मूवमेंट बिल्कुल स्लो स्लो देखी होगी और मार्केट आज बिल्कुल मूव नहीं कर रही। उसकी रीज़न क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आज सात सितंबर है और आज यूएसडी और सीएडी कनाडा और अमेरिका के अंदर उनकी बैंक हॉलीडेज़ हैं, यानी कि बैंक्स बंद हैं, जिसकी वजह से ट्रेड करना आ, अच्छा नहीं है क्योंकि मार्केट मूव भी नहीं कर रही है, आपको ट्रेड से निकल जाना चाहिए, ये नहीं है कि आप बार बार उसको ट्रेड लगाते रहें। तो ये आज जब अमेरिकन सेशन ऑफ था उसके बाद ट्रेड करने की कोई ख़ास मतलब कि उसकी मूवमेंट नहीं आई मार्केट के अंदर, तो इसलिए हमें आज ट्रेड करना नहीं चाहिए थी इस सेशन के अंदर अगर हम यूएसडी या सीएडी पेयर के अंदर काम करें। हाँ, अगर हम किसी और पेयर के साथ काम करें जिसमें ये दोनों कैनेडियन और अमेरिकन डॉलर मौजूद नहीं हैं तो वो मूव कर सकते हैं, वो चल सकते हैं। लेकिन ये जो दो जो कंट्रीज़ हैं वो बंद थी आज, उनके बैंक्स बंद हैं, यानी कि वो ट्रांजैक्शन नहीं कर रहे। ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे देखें तो सबसे पहला ऑप्शन आता है ये वाला टाइम, डेट आती है, फिर टाइम आता है कि ये न्यूज़ किस टाइम को आएगी। फिर आगे करेंसी है, करेंसी कि किस करेंसी को अफेक्ट कर सकती है, ठीक है, किस करेंसी को इम्पैक्ट करेगा उसके ऊपर उस न्यूज़ का। और ये उसका इम्पैक्ट है कि अगर ये आ, इसका जो न्यूज़ आएगा इसका इम्पैक्ट कितना सख्त है। यहाँ पे मैं आपको अगर आपको बताऊँ तो ये जो येलो है ये लो इम्पैक्ट एक्सपेक्टेड है, यानी कि ये जि, जिनके साथ भी लो येलो साइन आ रहा है, मतलब ये ऐसी करेंसीज हैं, ये ऐसी न्यूज़ हैं कि इनका कोई ख़ास इम्पैक्ट मार्केट के ऊपर नहीं पड़ेगा। ये न्यूज़ आएंगी भी और चली भी जाएंगी, लेकिन इनका कोई ख़ास इम्पैक्ट मार्केट के ऊपर नहीं है। लेकिन आपको इनके बारे में पता होना चाहिए कि ये क्या न्यूज़ हैं। उसके बाद ये जो है ये मीडियम इम्पैक्ट है, यानी कि ये इम्पैक्ट कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता। और जो रेड होता है वो हाई इम्पैक्ट होता है, यानी कि इसकी वजह से आपकी जो मार्केट है वो काफ़ी ज़्यादा मूव कर सकती है और उसकी जो आ, मतलब कि मूवमेंट है वो ज़्यादा आ सकती है। और उस करेंसी पे जैसे कि अब ये रेड इम्पैक्ट है, यानी कि हाई इम्पैक्ट है, और ये किसको अफेक्ट करेगा, सी ए डी को, कैनेडियन डॉलर जो है वो इससे इम्पैक्ट हो सकता है। बाकी करेंसीज नहीं इम्पैक्ट होंगी, लेकिन इसके साथ जो पेयर्स होंगे जैसे कि U S D C A D या फिर यूरो सी ए डी, मतलब जो भी इसके साथ बनाते हैं अपना पेयर, वो जो है वो इम्पैक्ट कर सकते हैं उनके मार्केट को भी। समझ आ रही है यहाँ तक? आगे देखें तो ये उसका एक चार्ट जो है ना वो आगे बताया गया कि किसके रिलेटेड न्यूज़ है और क्या चीज़ है। मतलब आगे ये डिटेल है, उस न्यूज़ के बारे में डिटेल है, ये मैं भी आपको बताता हूँ। लेकिन मैं आपको लाइव मार्केट में भी आने वाले टाइम में जब न्यूज़ आएंगी, जैसे कि हाई इम्पैक्ट की न्यूज़ आएंगी, ये 9 सितंबर को है, फिर 10 सितंबर को न्यूज़ हैं, फिर इसी तरह से आप देखें तो 11 को नहीं है, आगे मार्केट इस सेशन की इस वीक की क्लोज़ हो जाएगी। लेकिन हम 10 को एक और वीडियो इसके ऊपर और बनाएंगे और ये जो लाइव इम्पैक्ट आएंगे इनको हम देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये एक्चुअल है। एक्चुअल मतलब जो इसका आता है, जो फिगर आते हैं वो कितने आते हैं, यानी न्यूज़ में वो फिगर्स कितने हैं, उसका कितना ज़्यादा असर आ रहा है। फोरकास्ट पहले एक फोरकास्ट किए जाता है कि ये इतना हो सकता है, और ये प्रीवियस है, यानी कि जो पिछली दफ़ा न्यूज़ आई थी, ये वाली न्यूज़ आई थी, फ़र्ज़ करें सी एन वाई के ऊपर ट्रेड बैलेंस की न्यूज़ थी, और उसका जो पिछला मूवमेंट आया था जो उसके ऊपर वो फोर फोर टू बिलियन था, ठीक है। फोरकास्ट किया गया था थ्री एट फाइव बिलियन, यानी कि ये कम पिछले जो प्रीवियस इसमें मूवमेंट जो आया था चेंजेस वो उससे कम चेंज आएगा, लेकिन एक्चुअल में जो चेंज आया न्यूज़ आने के बाद वो था फोर वन सेवन बिलियन, यानी कि जो उन्होंने फोरकास्ट किया था उससे ज़्यादा आया था। और ये इसका ग्राफ आता है, ठीक है, और इसको हम डिटेल से भी चीज़ें को देखेंगे। अभी मैं आपको एक हाई इम्पैक्ट की न्यूज़ को पढ़ने का और इसको क्या अफेक्ट हो सकता है वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम 10 सितंबर को एक वीडियो बनाएंगे भी और उसको समझने की कोशिश करेंगे। जैसे यहाँ पे देखें, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, और प्रेस कॉन्फ्रेंस को तो आप छोड़ दें क्योंकि इस पर वो एक्चुअल मूवमेंट नहीं आ रही होती, कॉन्फ्रेंस के अंदर तो नहीं पता होता कि इसकी पहले क्या थे, इन्होंने क्या बोला था और क्या चीज़। हम इसलिए दूसरा कोई सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे कोई और न्यूज़ सेलेक्ट करते हैं। ये देखें सी ए डी के ऊपर रे जो है ना वो न्यूज़ है ओवरनाइट रेट, और ये हाई इम्पैक्ट कर सकता है। कितने बजे ये करेगा, इम्पैक्ट करेगा? 9 सितंबर को 7 बजे, सात पी एम पाकिस्तानी टाइम के हिसाब से ये इम्पैक्ट करेगा। कौन सी करेंसी को? सी ए डी को, और सी ए डी के साथ जो जितने भी बाकी पेयर्स हैं उनको ये इम्पैक्ट कर सकता है। ओवरनाइट रेट इसमें वो बता रहा है जी कि इसका जो प्रीवियस था वो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट था, अभी फोरकास्ट जो किया जा रहा है वो भी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट ही है, यानी कि उनका जो पहले वाला डाटा प्रीवियसली जो न्यूज़ में ये दिखाया गया था वो उतना ही डाटा यहाँ पे अभी भी आएगा, ठीक है। ये और भी डाटा पढ़ने की मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं, लेकिन अभी आप क्योंकि बिल्कुल नए हैं तो मैं आपको यही बता सकता हूँ इसको सिंपली बहुत आ, अल्फाज में, और आप इसको समझ भी जाएंगे, ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत भी नहीं है आपको अभी फ़िलहाल, ठीक है।
और यहाँ पे देखें ये इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है वो बता रहा है। ओपन डिटेल, इस फोल्डर को ओपन करेंगे तो ये बता रहा है जी ये वाली आपने चीज़ पढ़नी है, यूजुअल यूजुअल इफेक्ट। इसके अलावा और भी आ, इसकी डिटेल होती हैं, अगर आप पढ़ सकते हैं तो आपको पढ़ना चाहिए, लेकिन ये आपको लाजमी पढ़ना चाहिए। और इसमें बताया गया है कि actual greater than forecast is good for currency, कि अगर जो एक्चुअल डाटा है, यानी कि ये जब आएगा, और एक्चुअल डाटा कब आएगा, सात बजे आएगा नौ सितंबर को, यहाँ पे वो डाटा आएगा। एक्चुअल डाटा अगर बड़ा हो जाए फोरकास्ट से, यानी कि फोरकास्ट है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और वो हो जाता है ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो या ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव, कुछ भी बड़ा हो जाता है, तो अगर वो बड़ा हो जाता है तो वो कह रहे हैं जी कि ये करेंसी के लिए गुड है, यानी कि करेंसी जो सी ए डी कैनेडियन डॉलर है ये स्ट्रांग होगा। अब कैनेडियन डॉलर स्ट्रांग का क्या मतलब है कि कैनेडियन डॉलर जो है वो ऊपर जाएगा और उसके साथ जितने भी पेयर्स हैं उनके रेट डाउन होंगे, ठीक है। तो कैनेडियन डॉलर जो है वो स्ट्रांग होगा। और इसका सिंपल अल्फाज में ये मतलब, अब इसका जो इम्पैक्ट है वो हम सात बजे देखेंगे भी, नौ सितंबर को इंशाल्लाह मैं आपके साथ वीडियो बनाऊंगा और इसको लाइव इम्पैक्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा कि वाकई ऐसा होता है या नहीं होता। कई दफ़ा न्यूज़ का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आ जाता है और कई दफ़ा न्यूज़ का इम्पैक्ट नहीं भी आता, वो डिपेंड करता है किस किस्म की न्यूज़ है। अब जैसे कि प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ईसीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, यूएसडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमें नहीं पता होता। अब ये तो डाटा हमें एक्चुअल वो दिखा रहा है, लेकिन कॉन्फ्रेंस जब वो कर रहे होते हैं या उसके ऊपर वो रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देते हैं, कम कर देते हैं, कुछ भी वो जब चेंजिंग करते हैं अपने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए, तो उसके लिए हम क्या, हमें पहले से पता नहीं होता, तो वो कॉन्फ्रेंस को देख के समझ के फिर अंदाज़ा लगाया जा सकता है। लेकिन जब ये डाटा नज़र आ रहा होता है तो हम इसके हिसाब से देख सकते हैं कि आखिर इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है, और ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। और वीक में ये जितने भी डाटाज आते हैं आप इनके ऊपर भी ट्रेड लगा सकते हैं और अच्छे प्रॉफिट जो है वो निकाल सकते हैं, अगर आपको न्यूज़ पढ़ना, उसके इम्पैक्ट को समझना और उसकी हिस्ट्री को समझना आ गया और उसके बाद साथ आप स्टॉप लॉस के साथ काम करना सीख गए तो, क्योंकि जो न्यूज़ होती हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट में मूव करती हैं। तो होप्स हो कि आपको ये बेसिक चीज़ समझ आई होगी। ये बेसिक है, अभी इसके ऊपर हम फंडामेंटल के ऊपर और भी काफ़ी वीडियोस डिस्कस करेंगे, लेकिन जो मेन चीज़ वो टेक्निकल एनालिसिस है, फंडामेंटल भी है, क्योंकि फंडामेंटल जब बना आती हैं चीज़ें तो वो फिर टेक्निकल चीज़ें काम करना छोड़ देती हैं, इंडिकेटर सारे काम करना छोड़ देंगे, आपकी कैंडल्स काम करना छोड़ देंगी। मतलब वो जिस तरह भी इंडिकेटर आपको बोल रहा है कि ये बाय करो बाय करो, और हर चीज़ बाय में दिखा रहा है, हर दुनिया का इंडिकेटर बाय में दिखा रहा है, लेकिन न्यूज़ उसके अगर अपोजिट आ गई तो सारे इंडिकेटर काम करना छोड़ देंगे और वो सेल कर जाएगी कोई भी चीज़। तो ये जो fundamental analysis है इनको समझना देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है और अहम भी है, ठीक है। तो होप्स हो कि आपको ये समझ आया होगा। दोस्तों तक लाजमी शेयर करें और नीचे वीडियो के नीचे आप लाजमी कमेंट करें। और इस वीडियो के ऊपर मुझे 200 लाइक की ज़रूरत है, 200 लाइक करें जल्दी से, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो को देख सकें और अच्छी चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। मुझे मोटिवेशन आपकी चाहिए ताकि मैं आपके लिए अच्छी वीडियोस बना सकूं। और जस्ट लाइक चाहिए आपके, कोई बिल नहीं आता आपका, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपने कोई पैसे नहीं देने इस पर। फ्री चीज़ें मैं आपको सिखा रहा हूँ और ये वो नॉलेज आपको सिखा रहा हूँ जो लोग पैसे लेके सिखा रहे हैं, तो उसकी थोड़ी बहुत वैल्यू आप मुझे अगर दे देंगे तो इंशाल्लाह मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा कंटेंट और भी लाने वाला हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।